नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel learn With Apurve पे। मैं आज आपको SSC JE 2022 की सिविल की expected cut off बताने वाला हूँ, ठीक है। वैसे मैं कोई इंजीनियरिंग बैकग्राउंड का स्टूडेंट नहीं हूँ, लेकिन मेरे भाई ने खुद ने एग्ज़ाम दिया है और वो करंटली बी आर ओ में सिलेक्टेड भी है SSC JE के थ्रू ही। तो उनसे डिस्कशन करके मैंने पता किया है कि expected cut off क्या रह सकती है, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले तो डिफ़िकल्टी लेवल अगर हम देखना चाहें, ठीक, एग्ज़ाम का क्या है, तो वो मॉडरेट टू ईजी है, ठीक है। बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट तो नहीं आया था पेपर, ठीक, लेकिन डिफ़िकल्ट यहाँ पे इसलिए हो जाता है क्योंकि आपको 200 क्वेश्चंस रहते हैं 120 मिनट में, ठीक है। तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आती है कि 120 मिनट में 200 क्वेश्चन पूरे के पूरे न जाने कितने ऐसे होंगे आप में से जो अटेम्प्ट ही नहीं कर पाए होंगे। अटेम्प्ट देखो, अटेम्प्ट तो कोई नहीं करेगा। दो सौ, 200 क्वेश्चन तक आपने मतलब पूरा क्वेश्चन पेपर पढ़ ही नहीं पाया होगा, 200 के 200 क्वेश्चन पढ़ ही नहीं पाए होंगे, न जाने कितने लोग ऐसे होंगे, ठीक है। तो प्रॉब्लम यहाँ पे आ जाती है, ठीक है। अगर मॉडरेट टू ईजी भी पेपर हो तो भी क्या होता है, जब 200 क्वेश्चन 120 मिनट में होते हैं तो आपको सिर्फ 36 सेकंड मिलता है एक क्वेश्चन के लिए, ठीक। तो सभी क्वेश्चन 36 सेकंड में लगाना हो तो 200 क्वेश्चन आप पूरा का पूरा पढ़ ही नहीं पाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि जिसने 200 क्वेश्चन पूरा का पूरा एक से लेकर 200 तक पढ़ लिया, ठीक, बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे भी होते हैं जो बहुत ईजी होते हैं, लेकिन ऐसा भी होता है कभी-कभी कि आप किसी हार्ड क्वेश्चन में फंस गए और उस क्वेश्चन तक पहुँच ही नहीं पाए। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऐसे में क्या होता है कि आपको टाइम स्पीड और टाइम और स्पीड मेंटेन करनी होती है, ठीक। अगर आप ऐसा करते हैं और 200 क्वेश्चन तक पूरा पूरा पढ़ पाते हैं तब आपका सिलेक्शन का चांस ज़्यादा हो जाता है, ठीक। तो ये तो हो गई कुछ बातें। अब देखेंगे क्या है। नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की बात कर लें, सिविल में, अ, नियर अबाउट 2954, ठीक है, लगभग 3000 के आसपास, अ, सिविल में नहीं, शायद टोटल वैकेंसीज 3000 के आसपास हैं, ठीक। <clears throat> Civil में सी पी डब्ल्यू डी में 700 के आसपास वैकेंसीज हैं, ठीक। और सिविल में टोटल वैकेंसीज जो हैं वो 2000 के आसपास हैं, ठीक। SSC JE में क्या होता है कि, अ, near about six to six to seven times ये कैंडिडेट्स को क्वालिफाई कराते हैं प्री में, ठीक है, मेंस के लिए six to seven times qualify कराते हैं। तो यहाँ पे 2000 सिविल वैकेंसीज हैं अगर, जो कि लास्ट ईयर टोटल वैकेंसी ही शायद 1200-1300 थी और इस बार लगभग 2000 सिविल में है, ठीक है। तो ये लगभग 14,000 कैंडिडेट्स को, लगभग नियर अबाउट इतने कैंडिडेट्स को क्वालिफाई कराएंगे मेंस के लिए, ठीक है। तो ऐसे में expected cut off जो है वो लास्ट ईयर की तो आपकी 120 के आसपास गई थी, लेकिन इस बार 2022 में ठीक है, 2022 में यूआर की जो कुछ भी डिस्कशन करके पता चला है, क्योंकि क्या होता है कि आप 140 अगर मान लीजिए करके आए होंगे, 140 प्लस या 150 प्लस, तो उसमें काफ़ी कुछ चीज़ें गलत भी होती हैं। और क्या है, इस बार सीट्स काफ़ी ज़्यादा है, ठीक। तो 140 में से मान लीजिए आपका 25 गलत मान लीजिए, क्योंकि बिना तुक्का मारे रहा तो जाता नहीं है, तो 25 गलत हो गया तो 115 बचा, ठीक है। 115 में से ये आप नेगेटिव मार्किंग कर लेंगे तो 6 नंबर और घट जाएगा, तो 109, ठीक है। तो मेरे हिसाब से और भाई से डिस्कशन करने के बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि 105 से 115, ठीक है, 105 से 115 के बीच जिसका भी स्कोर होगा यूआर में, वो अपनी तैयारी शुरू कर सकता है, उसके क्वालिफाई होने के बहुत ही ज़्यादा चांसेस हैं, ठीक है। ओबीसी के लिए आप 5 नंबर घटा लीजिए, ठीक है, हो जाएगा ये 100 से 110 मान लीजिए, ठीक है। एससी के लिए 10 नंबर आप घटा लीजिए, 90 से 100 मान लीजिए। इस तरह से आपकी कट ऑफ जाने वाली है। ईडब्ल्यूएस की भी 100 से 110 के बीच में ही रह जाएगी, ठीक है। तो expected cut off JE civil के लिए, क्योंकि सीट्स इस बार काफ़ी ज़्यादा हैं, ठीक है, सीपीडब्ल्यूडी में ही अकेले 700 के आसपास सीट्स हैं, तो यूआर की कट ऑफ जो है 105 से 115 से, ठीक है, 105 से 115 के बीच में ही रहेगी, इससे ज़्यादा नहीं जाने वाली है, ठीक है। तो बस यही बताना था। वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।